Hello everyone, welcome to my channel manpasand Swad में आपका स्वागत है। अगर शरीर में आपके कोई भी बीमारी हो या खून की कमी हो या फिर इम्यूनिटी पावर कम हो या पेट में गड़बड़ी हो या आँखों में कमजोरी से हो और बाल स्मूथी ना हो, रूखे रूखे से हो, तो इसके लिए आज हम लेके आए हैं बहुत ही बहुत ही ज़बरदस्त जो जूस आप कह सकते हो। आप इसे एक बार रोज़ पियेंगे तो यकीन मानिए आपकी स्किन भी बहुत ग्लो करेगी। तो चलिए फटाफट बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने जूस ले लिया है, सॉरी बीटरूट ले लिया है। ये chukander है। chukander सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है, बहुत ज़्यादा। और आप इसे सर्दियों में पिएंगे बहुत ही फ़ायदा करेगा और आपको स्किन भी ग्लो करेगा और आपका डाइजेशन सिस्टम अच्छे से रखेगा। और फिर उसके बाद आप इसे रोज़ एक गिलास पीजिए ऐसे बना के, आपकी खून की कमी सारी दूर हो जाएगी। तो यहाँ पे हमने एक ले लिया है, उसको अच्छे से ऐसे छील लेंगे, दोनों साइड के काट करके छील लेना है हमें ऐसे। तो ये देखिए इस तरह से। फिर gajar भी ले लेंगे, gajar को भी दोनों साइड से कट लगा लेंगे, हम ये पार्ट नहीं लेना है। तो हमें ऐसे gajar को भी कट लगा करके छील लेंगे, हमें ऐसे छील लेना है। gajar भी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। और gajar को भी ऐसे छील लेंगे, देखिए इस तरह से। आप इसे रोज़ दोपहर खाने में के बाद कोशिश करिए, सुबह सुबह नहीं हो पाता तो आप खाना खाने के बाद बारह एक बजे के बाद ऐसे जूस एक गिलास पर डे बना के पी लीजिए। आप यकीन मानिए आपका बहुत ही बहुत ही आपको फ़ायदा करेगा। आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं रहेगी। आप ऐसे एक बार जूस बना के पिएंगे और आप एक महीने पी लेंगे रोज़ एक गिलास, तो यकीन मानिए आपको जो डिफरेंट नज़र आएगा आपकी स्किन में, आपके बालों में। और फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको काट लेंगे दूसरे बाउल में। तो हमें ऐसे काट लेना है, ये गुट्ठे गुट्ठे, मतलब ज़्यादा न बड़ा रहे ना ज़्यादा छोटा रहे, तो हाथ में लग जा रहा है। ये इतना कलरफुल है बीटरूट यानी कि chukander. और फिर उसके बाद gajar को भी काट लेंगे ऐसे। तो इस तरह से हमें gajar भी काट लेना है। ये बहुत ही फ़ायदा करता है, gajar भी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। ये देखिए ऐसे हमें ऐसे सारे कट कर लेना है। ध्यान रखिएगा बीच में जो येलो कलर gajar हो जाता है, मतलब जो बीच में येलो येलो हो जाता है, उसको नहीं लेंगे, उसको साइड साइड से काट लेंगे, बीच का पार्ट हटा देंगे। और फिर Amla ले लेंगे। आंवले के तो बात ही क्या करना, Amla हमारे सेहत के लिए बहुत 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 फ़ायदेमंद करता है, बहुत फ़ायदेमंद होता है। और बाल के लिए भी बहुत अच्छा होता है, स्किन के लिए तो अमेजिंग है।
तो Amla तो हमें खाना चाहिए और फिर आंवले को भी काट लेंगे। तो आंवले में कड़वापन नहीं रहेगा, आप इससे बेफिक्र रहिए। ये सारा मिक्स हो जाएगा तो बहुत बहुत टेस्टी आएगा, आपको पीने में बहुत टेस्टी लगेगा। यहाँ पे थोड़ा सा हम adrak ले लेंगे, थोड़ा सा यानी कि पिंच भर। इससे क्या होता है, adrak भी बहुत फ़ायदा करता है। इसको भी काट लेंगे, सब मिला लेंगे। ये देखिए इस तरह। अब एक ग्राइंडर जार लेंगे या मिक्सी बाउल, उसमें डाल करके पीस लेंगे। आप चाहें तो चॉपर होता है ना, बस थोड़ा थोड़ा पानी डाल के चॉपर से भी आप बढ़िया से बना सकते हैं चॉप करके। तो यहाँ पे हमने हाफ कप पानी ऐड कर दिया है और मिक्सी जार में बढ़िया से पीस लेंगे। तो ये देखिए पीस करके रेडी हो गया है। अब हमें करना क्या है, एक बाउल या आपके पास जो बर्तन हो वो ले लीजिए और ले करके यहाँ पे कोई साफ़ कपड़ा ले लीजिए और छानते वक्त हाथ अपना साबुन से क्लीन रखिएगा। फिर उसके बाद हम उस कपड़े में ऐड कर देंगे। तो कॉटन का कपड़ा कोई भी ले लीजिए। आप छन्नी से नहीं छान पाओगे, अच्छे से नहीं छन पाता है तो कपड़े से बेस्ट है। थोड़ा सा पानी डाल के हम अच्छे से पूरा इसमें डाल देंगे कपड़े में। तो ये देखिए इस तरह से। फिर ऐसे कपड़े को लेंगे और फोल्ड कर लेंगे ऐसे इस तरह ऐसे राउंड शेप में। ये देखिए बहुत आसानी से ऐसे निकल जाता है, छन्नी से तो नहीं निकला, बस ऐसे प्रेस कर देंगे घुमा घुमा करके। ये देखिए कितने आसानी से निकल जा रहा है। तो ऐसे ही हमें निकाल लेना है जूस को। ये देखिए ऐसे में क्या होता है, सारा निकल आता है, छन्नी से नहीं बनता है, तो हमें ऐसे निकाल लेना है। और जो हम बाज़ार में पीने जाते हैं तो इतनी सफाई से नहीं बना होता जैसे हम घर में इतने साफ़ सुथरे से बनाते हैं, हाथ वगैरह क्लीन करके। और फिर इसके बाद हम लेंगे दो ग्लास, दो ग्लास ले लेंगे। फिर उसमें हम नमक सॉल्ट ऐड करेंगे, black salt. आप चाहे तो ये काली मिर्च होता है, काली मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और नमक पीना चाहिए ना लीजिए, ऑप्शनल है, आपको ऐसे ही पीना है तो उसमें भी स्वाद बहुत अच्छा आता है बिना नमक के भी। और फिर उसके बाद ऐड कर देंगे। आप ये बताइए, जो डॉक्टर नहीं काम कर पाए तो ये beetroot juice आपको काम कर देगा। जो दवाइयाँ नहीं काम कर रही हैं वो आपको ये काम कर देगा। बस एक महीने आपको पीना है, सिर्फ एक महीने आप इसको पी लीजिए, आपकी स्किन और सारी बीमारियाँ, खून की कमी, डाइजेशन सिस्टम बहुत ही बहुत ही अच्छा रखेगा। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। लेमन डाल के मिला लेंगे इस तरह से। तो ये देखिए फटाफट घर में जूस बन के तैयार हो गया है। इस तरह से मिला लेंगे हम।
बहुत ही टेस्टी आता है, खट्टा मीठा मतलब फुल स्वाद है। आप ज़रूर बनाइएगा। अगर हम ये जूस मार्केट में लेने जाते हैं तो हमें तीस से चालीस रुपए ग्लास मिलता है तो हमें मार्केट का क्यों पीना, जब इतना टेस्टी और हेल्दी जूस हम घर में बना के तैयार कर लें और बहुत ही शानदार, बहुत ही यम्मी। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो करिए लाइक, चैनल को करिए सब्सक्राइब। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।